दोस्तों नमस्कार, आपके अपने YouTube चैनल Baaten Sahitya Ki पर आप सभी का एक बार पुनः हार्दिक स्वागत। मित्रों, जयशंकर प्रसाद जी की कालजयी रचना कामायनी के द्वितीय सर्ग आशा सर्ग के आज के इस दूसरे भाग में आइए पिछले भाग की कथा को आगे बढ़ाते हैं। प्रसाद जी लिखते हैं, विश्व कल्पना सा ऊंचा वह सुख शीतल संतोष निदान और डूबती सी अचला का अवलंबन मणिरत्न निधान। मित्रों, विश्व कल्पना अर्थात यह कल्पना कि संसार की रचना कैसे हुई, अचला अर्थात पृथ्वी, अवलंबन अर्थात आश्रय या सहारा देने वाला और निधान अर्थात खजाना या कोष। मित्रों, प्रस्तुत पंक्तियों में हिमालय का वर्णन करते हुए प्रसाद जी कहते हैं कि सृष्टि की रचना कैसे हुई, इस सत्य तक पहुंचने की कल्पना जितनी उत्कृष्ट होगी उतना ही ऊंचा हिमालय पर्वत है। अर्थात ये जो हिमालय पर्वत है वह विश्व सृष्टि की कल्पना के समान ही ऊंचा और महान है और सुख, शीतलता तथा संतोष का कारण है। जिस प्रकार जल प्रवाह में डूबने वाला व्यक्ति किसी न किसी वस्तु या व्यक्ति का सहारा लेकर ही डूबने से बचता है, उसी प्रकार भीषण जल प्रलय में डूबती हुई पृथ्वी के लिए हिमालय ही सहारा देने वाला सिद्ध हुआ और वह उसी का मणिरत्न जटित अचल पकड़कर डूबने से बच गई। मित्रों, विश्व कल्पना सा में उपमा और अचला का अवलंबन में रूपक और मानवीकरण अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि अचल हिमालय का शोभनतम लता कलित शुचि सानु शरीर, निद्रा में सुख स्वप्न देखता जैसे पुलकित हुआ अधीर। मित्रों, अचल अर्थात सुदृढ़ या शांत, शोभनतम अर्थात अत्यधिक सुंदर, लता कलित अर्थात लताओं से ढका हुआ, शुचि पवित्र, सानु शरीर अर्थात श्रृंग रूपी शरीर या चोटियों वाला शरीर और पुलकित अर्थात रोमांचित। मित्रों, प्रसाद जी कहते हैं कि हिमालय पर्वत का शरीर सुदृढ़, पवित्र और अत्यधिक सुंदर है और उसकी चोटियां भी हिम से आच्छादित हैं और उन पर लताएं फैली हुई हैं। उन्हें देखकर ऐसा लगता है मानो यह पर्वत निद्रा में मग्न हो और किसी मधुर स्वप्न को देखकर रोमांचित हो गया हो। मित्रों, प्रसाद जी हिमालय पर्वत को एक व्यक्ति के रूप में अंकित करते हैं और कहते हैं कि जिस प्रकार किसी मनुष्य के शरीर के रोम रोम किसी मधुर स्वप्न को देखने के कारण खड़े हो जाते हैं, उसी प्रकार हिमालय पर्वत के विशाल शरीर में उत्पन्न लताओं को देखकर ऐसा लगता था कि वह निद्रा में सुख स्वप्न देखता हुआ पुलकित हो रहा है, रोमांचित हो रहा है। मित्रों, संपूर्ण पद में मानवीकरण अलंकार का प्रयोग किया गया है। सानु शरीर में रूपक और अंतिम पंक्ति में वस्तुत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग है।
आगे प्रसाद जी कहते हैं, उमड़ रही जिसके चरणों में नीरवता की विमल विभूति, शीतल झरनों की धाराएं बिखराती जीवन अनुभूति। मित्रों, चरणों में अर्थात तलहटी में नीरवता की विमल विभूति अर्थात शांति का पवित्र वैभव, जीवन अर्थात जल या जिंदगी, अनुभूति अर्थात ज्ञान। मित्रों, प्रसाद जी कहते हैं कि हिमालय की तलहटी में नीरवता अर्थात शांति का निर्मल ऐश्वर्य उमड़ रहा था और चारों ओर स्तब्धता का पवित्र साम्राज्य छाया हुआ था, अर्थात वहां पर अपूर्व शांति थी तथा हिमालय पर्वत से शीतल झरनों की जो धाराएं फूट रही थी, मानो जीवन की अनुभूतियां बिखेर रही थी और उन्हें देखकर ऐसा लगता था कि गिरिराज हिमालय ने अपने जीवन भर के संचित अनुभव को दूसरों के लिए बिखेर दिया हो। मित्रों, यहाँ जीवन शब्द में श्लेष है और इस प्रकार शीतल झरनों की धाराओं से जो जल प्रवाहित हो रहा था उसे लक्ष्य कर प्रसाद जी कहते हैं कि वह जल क्या था, मानो जीवन भर का संचित अनुभव था। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि उस असीम नीले अंचल में देख किसी की मृदु मुस्कान, मानो हंसी हिमालय की है फूट चली करती कलगान। मित्रों, असीम अर्थात सीमा रहित या विशाल, नीले अंचल अर्थात नीला आकाश, मृदु कोमल, कलगान अर्थात मधुर ध्वनि। मित्रों, प्रसाद जी कहते हैं कि हिमालय पर्वत पर बहने वाले झरनों की उन शुभ्र धाराओं को बहता हुआ देखकर कभी-कभी ऐसा लगता था मानो उस असीम नीलाकाश के अंचल में किसी को मंद मंद मुस्कुराते हुए देखकर स्वयं हिमालय ही हंस पड़ा हो और उसकी वह हंसी ही इन अगणित धाराओं का रूप धारण करके कलकल ध्वनि करती हुई बह रही हो। मित्रों, प्रायः किसी को हंसते हुए देखकर हंसी ही आती है, अतः हिमालय का हंसना उचित ही है। परंतु यहाँ प्रभात काल का वर्णन किया जा रहा है, इसलिए आकाश की हंसी का अभिप्राय इस स्थान पर पूर्व की उज्जवल आभा से है। प्रस्तुत पद में उत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि शिला संधियों में टकराकर पवन भर रहा था गुंजार, उस दुर्भेद्य अचल दृढ़ता का करता चारण सदृश प्रचार। मित्रों, शिला संधियों अर्थात पर्वतों की चट्टानों के बीच में हो जाने वाली दरारों के मध्य, दुर्भेद्य अर्थात जिसे कठिनाई से भेदा जा सके, अचल अर्थात अटल, दृढ़ता अर्थात मजबूती, चारण अर्थात राजाओं का गुणगान करने वाले कविगण। मित्रों, प्रसाद जी कहते हैं कि हिमालय पर्वत की चट्टानों के बीच जो रिक्त स्थान था उसमें से जब सनसन करती हुई वायु बहती थी, उससे एक अपूर्व मधुर ध्वनि निकलती थी और उस ध्वनि को सुनकर ऐसा लगता था मानो वह वायु एक प्रशस्ति गायक अर्थात चारण के रूप में हिमालय रूपी राजा का गुणगान करती हुई यह कह रही है कि इस पर्वतराज को कोई भेद नहीं सकता, यह तो अडिग है और अपूर्व दृढ़ता का प्रतीक है। मित्रों, चारण सदृश में उपमा और पवन के गूंजने और प्रचार करने में मानवीकरण अलंकार है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि संध्या घनमाला की सुंदर ओढ़े रंग बिरंगी छींट, गगन चुंबिनी शैल श्रेणियां पहने हुए तुषार किरीट। मित्रों, संध्या घनमाला अर्थात संध्याकालीन रंगीन बादल, छींट। मित्रों, छींट एक तरह का वस्त्र होता है जिस पर रंग बिरंगे बिंदु अर्थात छींटे होते हैं, रंगों के छींटे होते हैं। गगन चुंबिनी अर्थात आकाश को छूने वाली अर्थात बहुत ऊंची, शैल श्रेणियां अर्थात हिमालय पर्वत की चोटियां, तुषार अर्थात बर्फ और किरीट अर्थात मुकुट। मित्रों, प्रसाद जी कहते हैं कि हिमालय पर्वत की चोटियां आकाश को छू रही थी अर्थात बहुत ऊंची थी और उन पर घिरे हुए संध्याकालीन रंगीन बादल ऐसे लगते थे मानो उन चोटियों ने रंग बिरंगी छींट की चादर ओढ़ ली हो और उनके ऊपर बर्फ इस प्रकार लगता था मानो उन्होंने मुकुट पहन लिया हो। इस प्रकार प्रस्तुत पंक्तियों में प्रसाद जी हिमालय पर्वत की चोटियों की कल्पना सांध्यकालीन रंग बिरंगे बादलों रूपी ओढ़नी और बर्फ का मुकुट पहनने वाली एक रानी के रूप में करते हैं। ओढ़े रंग बिरंगी छींट से ऐसा लगता है कि रंग बिरंगे बादल पर्वत की चोटियों से नीचे छाए हुए हैं। प्रस्तुत पंक्तियों में उत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि विश्व मौन गौरव महत्व की प्रतिनिधियों से भरी विभा, इस अनंत प्रांगण में मानो जोड़ रही है मौन सभा। मित्रों, मौन अर्थात शांत, गौरव अर्थात गरिमा या ऐश्वर्य, विभा अर्थात क्रांति, अनंत प्रांगण अर्थात विस्तृत आकाश। प्रसाद जी कहते हैं कि बर्फ से ढकी हुई हिमालय पर्वत की श्रेणियां ऐसी लगती थी मानो समस्त प्रकार के मौन, गौरव और महत्व की प्रतिमूर्ति हों तथा हिमालय के विस्तृत प्रांगण में एकत्र होकर चुपचाप कोई सभा कर रही हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि हिमालय पर्वत की चोटियों में अपूर्व नीरवता थी, शांति थी और अनूठा गौरव तथा महत्व भी था। प्रस्तुत पंक्तियों में प्रतिध्वनि सी में उपमा और मौन सभा की जो कल्पना की गई है उसमें वस्तुत्प्रेक्षा और विरोधाभास अलंकार का प्रयोग किया गया है।
आगे प्रसाद जी कहते हैं कि वह अनंत नीलिमा व्योम की जड़ता सी जो शांत रही, दूर दूर ऊंचे से ऊंचे निज अभाव में भ्रांत रही। मित्रों, अनंत नीलिमा अर्थात आकाश का असीम नीलापन, व्योम अर्थात आकाश, भ्रांत अर्थात भटकती हुई। प्रसाद जी कहते हैं कि अनंत नीलाकाश इतना शांत लगता था मानो उसमें जड़ता आ गई हो, परंतु वह न केवल पृथ्वी से अत्यधिक ऊंचा होने के कारण पहुंच से परे था, बल्कि उसकी व्यापकता की भी कोई सीमा नहीं थी। इसके बावजूद उसे देखकर ऐसा लगता था कि उसे कोई न कोई अभाव खटक रहा है और भ्रांति के कारण वह भटकता हुआ इतनी ऊंचाई तक पहुंच गया है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि उसे दिखाती जगती का सुख, हंसी और उल्लास अजान, मानो तुंग तुरंग विश्व की हिमगिरि की वह सुढर उठान। मित्रों, जगती अर्थात धरती या पृथ्वी तल, अजान अर्थात अपरिचित, तुंग तरंग अर्थात ऊंची ऊंची लहरें, सुंदर उठान अर्थात सुंदर ढंग से ऊपर उठी हुई चोटियां। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि कहता है कि हिमालय के सुंदर पर्वत श्रेणियां ऐसी लगती थीं मानो वे समस्त सृष्टि से व्याप्त आनंद की ऊंची ऊंची लहरें हों, जो अभावमय आकाश को यह दिखाना चाहती हों कि इस पृथ्वी तल में कितना सुख, कितनी हंसी और कितना उल्लास है, जबकि उसमें अर्थात आकाश में जड़ता और अभाव ही है। मित्रों, प्रस्तुत पंक्तियों में तुंग तुरंग में वस्तुत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि थी अनंत की गोद सदृश जो विस्तृत गुहा वहां रमणीय, उसमें मनु ने स्थान बनाया सुंदर स्वच्छ और वर्णीय। मित्रों, सदृश अर्थात समान, गुहा अर्थात गुफा, रमणीय अर्थात सुंदर, वर्णीय अर्थात अपनाने योग्य। मित्रों, प्रसाद जी कहते हैं कि हिमालय पर्वत के पास में ही एक सुंदर और विशाल गुफा थी जो उस विशाल पर्वत की गोद के समान लगती थी। मनु अपने रहने के लिए उसमें एक सुंदर और स्वच्छ स्थान बनाते हैं और वहीं रहने लगते हैं। मित्रों, प्रथम पंक्ति में उपमा अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि पहला संचित अग्नि जल रहा, पास मलिन द्युति रविकर से, शक्ति और जागरण चिन्ह सा लगा धधकने अब फिर से। मित्रों, संचित अर्थात एकत्र, द्युत अर्थात आभा या चमक, रविकर अर्थात सूर्य की किरणें, चिन्ह अर्थात प्रतीक, धधकना अर्थात प्रज्वलित होना। तो प्रसाद जी कहते हैं कि उस गुफा के पास पहले से एकत्र की गई अग्नि मंद मंद जल रही थी, जिसका प्रकाश सूर्य की धुंधली किरणों के समान था। मनु उस अग्नि को पुनः प्रज्वलित करते हैं और अब वह उनके द्वारा सुलगाई जाने पर बड़ी तेजी के साथ धधकने लगी, मानो वह शक्ति और जागृति का प्रतीक हो। मित्रों, अग्नि को उत्साह का प्रतीक मानकर यह भी कहा जा सकता है कि अब मनु में शक्ति और उत्साह की वृद्धि हुई है। मित्रों, शक्ति और जागरण चिन्ह सा में पूर्णोपमा अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि जलने लगा निरंतर उसका अग्निहोत्र सागर के तीर, मनु ने तप में जीवन अपना किया समर्पण होकर धीर। अग्निहोत्र अर्थात यज्ञ या हवन, तीर अर्थात किनारे, होकर धीर अर्थात धैर्यपूर्वक और समर्पण किया अर्थात लगा दिया। मित्र प्रसाद जी कहते हैं कि मनु अब नित्य प्रति वहीं सागर के किनारे यज्ञ करने लगे और इस तरह अत्यंत धैर्य के साथ उन्होंने अपने जीवन को तप में लगा देने का निश्चय किया। मित्रों, प्रस्तुत पंक्तियों में प्रसाद जी मनु के द्वारा किए गए उस प्रारंभिक यज्ञ की ओर संकेत करते हैं, जिसका आभास शतपथ ब्राह्मण के प्रथम कांड के पाँचवें अध्याय में मिलता है। आगे प्रसाद जी लिखते हैं कि सजग हुई फिर से सुर संस्कृति, देव यजन की वरमाया, उन पर लगी डालने अपनी कर्ममयी शीतल छाया। मित्रों, सजग हुई अर्थात जागृत हुई सुर संस्कृति अर्थात देव जाति, यजन अर्थात यज्ञ, वरमाया अर्थात श्रेष्ठ जादू, कर्ममयी अर्थात कर्मकांड से परिपूर्ण, शीतल छाया अर्थात आनंदमय प्रभाव। मित्रों, मनु द्वारा किए गए यज्ञों से देव संस्कृति पुनः सजग हो उठी, अर्थात मनु के दैवीय संस्कार फिर जागृत हो उठे और जैसे ही उन्होंने यज्ञ प्रारंभ किया वैसे ही देव यज्ञों का सात्विक आकर्षण उन पर कर्मकांड की मधुर छाया डालने लगा, अर्थात मनु के हृदय में कर्म करने की भावना उत्पन्न हुई। मित्रों, यज्ञादि क्रियाओं को कर्मकांड कहा जाता है और यज्ञ करने से मन शुद्ध होता है और हृदय में कर्म करने की भावना उत्पन्न होती है। आगे प्रसाद जी लिखते हैं कि उठे स्वस्थ मनु ज्यों उठता है, क्षितिज बीच अरुणोदय कांत, लगे देखने लुब्ध नयन से प्रकृति विभूति मनोहर शांत। मित्रों, स्वस्थ अर्थात आशा और स्फूर्ति से पूर्ण, अरुणोदय अर्थात सूर्योदय, कांत अर्थात सुंदर, लुब्ध अर्थात लालसा या तृष्णा से पूर्ण, प्रकृति विभूति अर्थात प्राकृतिक सौंदर्य। मित्रों, प्रसाद जी कहते हैं कि जिस प्रकार क्षितिज में सुंदर अरुण प्रकाश वाला सूर्य उदित होता है, उसी प्रकार मनु भी अब स्वस्थ और स्फूर्ति युक्त होकर उठे और लालसापूर्ण दृष्टि से प्रकृति के मनोहर और शांत सौंदर्य को देखने लगे।
मित्रों, प्रथम पंक्ति में उदाहरण अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि पाक यज्ञ करना निश्चित कर लगे शालियों को चुनने, उधर वहनी ज्वाला भी अपना लगी धूम पट थी बुनने। मित्रों, पाक यज्ञ अर्थात वह यज्ञ जिसमें स्वयं पकाए हुए अन्न की आहुति दी जाती है। शक्तियां अर्थात चावल, वहनी अर्थात आग, धूम अर्थात धुआं, पट वस्त्र, धूमपट अर्थात धूम समूह। मित्रों, प्रसाद जी कहते हैं कि मनु ने अब यह निश्चय कर लिया कि पाक यज्ञ करेंगे और धान चुनने लगे। उन्होंने आग को भी तेज किया, जिसके फलस्वरूप अग्निकुंड से जो लपटें उठने लगी उन पर धुएं की एक सघन तह सी जम गई। मित्रों, इस पद में वर्णित पाक यज्ञ का उल्लेख शतपथ ब्राह्मण में भी मिलता है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि शुष्क डालियों से वृक्षों की अग्नि अर्चियां हुई समिद्ध, आहुति के नव धूम गंध से नवकानन हो गया समृद्ध। मित्रों, शुष्क डालियां अर्थात सूखी हुई डालें, अर्चियां अर्थात लपटें, समिद्ध अर्थात प्रज्वलित या उद्दीप्त, नवधूम गंध अर्थात नए धुएं की सुगंध। प्रसाद जी कहते हैं कि मनु ने वृक्षों की सूखी डालियों को यज्ञ कुंड में डालना शुरू किया और इन डालियों के कारण आग की जो लपटें थी वे और भी अधिक तेज हो गई। इस प्रकार आहुतियां देने पर जो धुआं उठा उसकी नवीन सुगंध आकाश और वन में चारों ओर फैल गई। मित्रों, नवीन सुगंध से तात्पर्य है कि मनु के द्वारा किए गए पाक यज्ञ में अन्न के सुगंध से भरा हुआ नवीन धुआं उठा। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि और सोचकर अपने मन में जैसे हम हैं बचे हुए, क्या आश्चर्य और कोई हो जीवन लीला रचे हुए। मित्रों, जीवन लीला रचे हुए अर्थात कोई जीवित हो। प्रसाद जी कहते हैं कि मनु ने अपने मन में यह सोचा कि इस भयंकर जल प्रलय से जिस प्रकार मैं बच गया हूं, उसी प्रकार कोई आश्चर्य नहीं है कि कोई दूसरा प्राणी भी जीवित रहा हो। आगे प्रसाद जी लिखते हैं कि अग्निहोत्र अवशिष्ट अन्न कुछ कहीं दूर रख आते थे, होगा इससे तृप्त अपरिचित समझ सहज सुख पाते थे। मित्रों, अग्निहोत्र अर्थात यज्ञ, अवशिष्ट अर्थात बचा हुआ, तृप्त अर्थात संतुष्ट। प्रसाद जी कहते हैं कि मनु के मन में जैसे ही यह विचार उत्पन्न हुआ कि उनके समान शायद ऐसा कोई दूसरा प्राणी भी हो जो इस प्रलय में जीवित बच गया हो, मनु यज्ञ की समाप्ति के बाद जो भी अन्न बचता उसमें से कुछ अंश कहीं दूर पर रख आते थे और इसके पीछे उनकी सोच यह थी कि इस अन्न से कोई अपरिचित प्राणी संतुष्ट होगा और यह सोचकर मनु स्वाभाविक रूप से ही सुख का अनुभव करते थे। आगे प्रसाद जी लिखते हैं कि दुख का गहन पाठ पढ़कर अब सहानुभूति समझते थे, नीरवता की गहराई में मग्न अकेले रहते थे। मित्रों, दुख का गहन पाठ पढ़कर अर्थात अनेक प्रकार के कष्टों को भोग कर, अर्थात भारी दुख झेल कर, नीरवता अर्थात निर्जनता या शांति, मग्न अर्थात लीन या डूबे हुए। प्रसाद जी कहते हैं कि वस्तुतः निष्काम भाव से जो भी उपकार किए जाते हैं उनसे हृदय अत्यधिक आनंदित होता है। अतः मनु भी इस बात से अपूर्व संतोष अनुभव कर रहे थे कि पाक यज्ञ के बाद अन्न का कुछ अंश वे कहीं दूर रखाते हैं। मित्रों, ये एक मनोवैज्ञानिक तथ्य है कि जो स्वयं भारी दुख उठाता है उसकी मनोवृत्तियां भी कोमल हो जाती हैं और उसमें सहानुभूति की मात्रा अधिक रहती है, क्योंकि मनु स्वयं दुख झेल चुके थे और उन्हें पर्याप्त आपत्तियां भी सहन करनी पड़ी, इसलिए अब वे ये समझ चुके थे कि सहानुभूति क्या है और वह किस प्रकार प्रकट की जाती है। अतः किसी अपरिचित के प्रति मनु की सहानुभूति का मूल कारण यही था और वे उस शांतिमय वातावरण में अकेले ही प्रसन्नतापूर्वक अपना जीवन निर्वाह कर रहे थे, जीवन बिता रहे थे। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि मनन किया करते हुए बैठे ज्वलित अग्नि के पास वहां एक सजीव तपस्या जैसे पतझड़ में करवास रहा। मित्रों, मनन अर्थात चिंतन या सोचना विचारना, ज्वलित अर्थात जलती हुई, पतझड़ अर्थात नीरव तथा उदास वातावरण। प्रसाद जी कहते हैं कि प्रज्वलित यज्ञ कुंड के पास बैठकर मनु विभिन्न विचारों में लीन रहा करते थे और लगातार चिंतन करने में उनका काफी समय बीत जाता था। इसी प्रकार उस शून्य स्थान पर बैठे हुए मनु ऐसे लगते थे मानो स्वयं तप ही शरीर धारण करके उस पतझड़ अर्थात सूने और निर्जीव प्रदेश में निवास कर रहा था। मित्रों, अंतिम पंक्ति में वस्तुत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि फिर भी धड़कन कभी हृदय में होती चिंता कभी नवीन, यूं ही लगा बीतने उनका जीवन अस्थिर दिन दिन दीन। मित्रों, धड़कन अर्थात बेचैनी, अस्थिर अर्थात अनिश्चित या विचलित, दिन दिन अर्थात प्रतिदिन और दीन अर्थात निस्सहाय अथवा अभाव से पूर्ण। मित्रों, प्रसाद जी कहते हैं कि यद्यपि मनु प्रज्वलित यज्ञ कुंड के पास बैठकर बहुत कुछ सोचते विचारते थे, फिर भी कभी-कभी उनके हृदय में इच्छाएं जागृत हो उठती थी और नवीन चिंताओं के उत्पन्न होने पर उनका चित्त विचलित होने लगता था। इस प्रकार मनु का अभावपूर्ण और अस्थिर जीवन धीरे-धीरे दिन प्रतिदिन व्यतीत होने लगा। मित्रों, अंतिम पंक्ति में वृत्तानुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि प्रश्न उपस्थित नित्य नए थे, अंधकार की माया में रंग बदलते जो पल पल में उस विराट की छाया में। मित्रों, अंधकार की माया अर्थात एकाकी जीवन, रंग बदलते अर्थात नवीन रूप धारण करते, विराट अर्थात महान शक्ति। प्रसाद जी कहते हैं कि मनु का भावी जीवन अनिश्चित और अंधकारमय था, इसलिए उनके मन में स्वाभाविक ही नए-नए प्रश्न उठते रहते थे और जब वे अपने हृदय में उन पर विचार करते तो उनका रूप थोड़ी ही देर में कुछ से कुछ हो जाता। तात्पर्य यह है कि मनु के सामने समस्याएं बहुत सारी थी, परंतु वे उन पर ठीक से विचार नहीं कर पाते थे। आगे प्रसाद जी लिखते हैं कि अर्ध प्रस्फुटित उत्तर मिलते, प्रकृति सकर्मक रही समस्त, निज अस्तित्व बना रखने में जीवन हुआ था व्यस्त। मित्रों, अर्ध प्रस्फुटित अर्थात अस्पष्ट, सकर्मक अर्थात क्रियाशील, व्यस्त अर्थात संलग्न या लीन। मित्रों, प्रसाद जी कहते हैं कि मनु अपनी समस्याओं का कोई भी स्पष्ट समाधान नहीं देख पा रहे थे, लेकिन समस्त प्रकृति तो क्रियाशील थी, अर्थात निरंतर कर्मरत थी और प्रत्येक मौसम अपने निश्चित समय पर आता था। ऐसी दशा में मनु के समक्ष केवल यही एक महत्वपूर्ण प्रश्न था कि अपने जीवन की रक्षा किसी न किसी प्रकार की जाए। मित्रों, प्रस्तुत पंक्तियों में प्रकृति की कर्मशीलता को देखकर मनु के मन में अपने जीवन को बनाए रखने की लालसा उत्पन्न होती है। आगे प्रसाद जी लिखते हैं कि तप में निरत हुए मनु नियमित कर्म लगे अपना करने, विश्वरंग में कर्मजाल के सूत्र लगे घन हो फिरने। मित्रों, निरत हुए अर्थात लीन हो गए या लग गए, नियमित अर्थात नियमानुसार, विश्वरंग अर्थात सांसारिक रंग। प्रसाद जी कहते हैं कि मनु फिर से तप में लीन हो गए और अपने नियमित कर्म करने लगे। जिस प्रकार आकाश में अनेक बादल एकत्र हो जाते हैं, उसी प्रकार सांसारिक रंग में रंगे हुए उनके कर्मजाल के सूत्र घने होकर घिरने लगे, अर्थात अब उन्हें अनेक सांसारिक कर्मों में रत हो जाना पड़ा, लग जाना पड़ा। मित्रों, मनु को अपना अस्तित्व बनाए रखने के लिए विभिन्न कार्य करने पड़ते थे, इसलिए अनेक सांसारिक कर्मों की संख्या बढ़ जाना स्वाभाविक ही है।
आगे प्रसाद जी कहते हैं कि उस एकांत नियति शासन में चले विवश धीरे धीरे, एक शांत स्पंदन लहरों का होता ज्यों सागर तीरे। मित्रों, स्पंदन अर्थात कंपन, सागर तीरे अर्थात समुद्र के किनारे। प्रसाद जी कहते हैं कि मनु अब नित्य प्रति अपने नियमित कार्यों में लीन रहते और जिस प्रकार समुद्र के किनारे पवन से प्रेरित होकर लहरें धीरे धीरे नृत्य किया करती हैं, उसी प्रकार मनु भी उस एकांत नीरव प्रदेश में नियति को सब कुछ मानकर अपना जीवन व्यतीत करने लगे। मित्रों, प्रस्तुत पंक्तियों में प्रयुक्त नियति शब्द शैव दर्शन का विशिष्ट शब्द है। आगे प्रसाद जी कहते हैं, विजन जगत की तंद्रा में तब चलता था सूना सपना, ग्रहपथ के आलोक वृत्त से काल जाल तंता अपना। मित्रों, विजन अर्थात निर्जन या सुनसान, तंद्रा अर्थात आलस्य, ग्रहपथ अर्थात नक्षत्रों का मार्ग, आलोक वृत्त अर्थात प्रकाश। मित्रों, प्रसाद जी कहते हैं कि उस निर्जन में निश्चेष्ट व्यक्ति की तरह मनु अपना जीवन व्यतीत करते हुए असफल कल्पनाएं कर रहे थे। इस प्रकार मनु अत्यंत शिथिलता और उत्साहहीनता से पूर्ण जीवन व्यतीत कर रहे थे और उधर सूर्य, चंद्र आदि नक्षत्र अपने अपने पथ पर बढ़े चले जा रहे थे। कहने का तात्पर्य है कि मनु का समय धीरे धीरे बीतता जा रहा था, व्यतीत हो रहा था। मित्रों, प्रस्तुत पंक्तियों में प्रसाद जी मनु की शिथिल, उमंगहीन और आलस्यपूर्ण स्थिति का मनोवैज्ञानिक चित्रण करते नजर आते हैं। अंतिम पंक्तियों में रूपकातिशयोक्ति अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी लिखते हैं कि प्रहर दिवस रजनी आती थी, चल जाती संदेश विहीन, एक विरागपूर्ण संस्कृति में जो निष्फल आरंभ नवीन। मित्रों, संदेश विहीन अर्थात बिना कुछ कहे सुने, विरागपूर्ण संस्कृति अर्थात विरागियों का संसार, निष्फल अर्थात बेकार, आरंभ नवीन अर्थात नवीन योजनाएं या नए नए कार्यक्रम। तो प्रसाद जी कहते हैं कि प्रहर, दिन और रात बीतते चले जाते थे, लेकिन उनसे मनु को किसी प्रकार की प्रेरणा प्राप्त नहीं हुई और उस निर्जन स्थान में मनु का जीवन बीतता चला गया। वास्तव में उनका जीवन एक ऐसा विरक्तिपूर्ण हो गया था जहां किसी भी नवीन कार्यक्रम या किसी भी नवीन योजना का कोई अर्थ नहीं रह जाता। मित्रों, जब मन उत्साहहीन हो जाता है तब किसी भी नवीन कार्य को करने की इच्छा नहीं होती और चारों ओर निष्क्रियता ही निष्क्रियता दिखाई देती है। मनु की भी यही दशा हो गई थी। मित्रों, प्रहर दिवस रजनी आती थी में तुल्योगिता अलंकार का प्रयोग किया गया है। तो मित्रों, यह था जयशंकर प्रसाद जी की कालजयी रचना कामायनी के द्वितीय सर्ग आशा सर्ग का दूसरा भाग। शेष कथा की चर्चा हम अगले वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए यदि आपने अभी तक भी Baaten Sahitya Ki चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करें और घंटी वाला बटन दबाकर भविष्य के सभी वीडियोज की सूचना अपने तक सबसे पहले पहुंचाएं।
पीडीएफ तथा अन्य सहायता के लिए हमसे Telegram पर जुड़ें और देखते रहें Baaten sahitya ki। धन्यवाद।